क्या आप जानते हैं कि मानव सहित कोई भी प्राणी अपना भोजन स्वयं नहीं बनाता है? वे पौधों और पौधों को खाने वाले जंतुओं पर निर्भर करते हैं। कैसे? जैसे गाय घास खाती है और शेर गाय को खाता है। शाकाहारी जानवर पौधों पर निर्भर होते हैं और मांसाहारी जानवर पौधे खाने वाले जंतुओं पर निर्भर होते हैं। क्या आप जानते हैं कि पृथ्वी पर केवल हरे पौधे ही अपना भोजन स्वयं बनाते हैं? हरे पौधे अपना भोजन पत्तियों में बनाते हैं। आप यह भी कह सकते हैं कि पत्तियाँ ही पौधों की रसोई होती हैं। जैसे घर की रसोई में खाना बनाने के लिए अलग अलग सामानों की ज़रूरत पड़ती है, बिल्कुल उसी तरह से पत्तियों को भोजन बनाने के लिए क्लोरोफिल, सूर्य का प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड गैस और जल की आवश्यकता पड़ती है। पौधों की पत्तियों में क्लोरोफिल नाम का एक वर्णक पाया जाता है जो सनलाइट को ग्रहण करता है। क्लोरोफिल के कारण ही पौधों की पत्तियों का रंग हरा होता है। मिट्टी से जल अवशोषित होकर पत्तियों तक पहुँचता है और इस तरह से पत्तियों में जल उपलब्ध हो जाता है। साथ ही वायुमंडल की कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियों में उपस्थित स्टोमेटा के द्वारा पत्तियों के अंदर पहुँचती है। जब सूर्य का प्रकाश पत्तियों पर पड़ता है तो पत्तियों में उपस्थित क्लोरोफिल इन प्रकाश किरणों को अवशोषित करके जल और कार्बन डाइऑक्साइड गैस से मिलकर ग्लूकोज का निर्माण करते हैं। साथ ही ऑक्सीजन गैस बनती है जो पत्तियों में उपस्थित स्टोमेटा के द्वारा वायुमंडल में निकाल दी जाती है। पौधों के द्वारा भोजन बनाने की यह प्रक्रिया photosynthesis कहलाती है। पत्तियों में बने हुए ग्लूकोज को पौधे अपनी वृद्धि के लिए उपयोग करते हैं और साथ ही बचा हुआ ग्लूकोज पौधों के विभिन्न भागों जैसे कि जड़, तना, फूल, फल इत्यादि में संचित हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल आलू के पौधे के तने में, मूली की जड़ों में, गोभी के फूल में, पालक की पत्तियों आदि में भोजन संचित होता है। इस पृथ्वी पर ऊर्जा का एकमात्र भंडार सूर्य है और पौधों की पत्तियों में उपस्थित क्लोरोफिल इस सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलता है, जिससे भोजन का निर्माण होता है।